हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं tulsi comics में अंगारा सीरीज़ का कॉमिक डाइजेस्ट, अंगारा और Commando Dragon. इसके पहले जितनी भी अंगारा की कॉमिक्स है आपको अंगारा की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। अंगारा और Commando Dragon. Commando Dragon Angara द्वीप को अपना गुलाम बनाना चाहता था। इस कार्य के लिए ड्रैगन ने अपना सबसे बड़ा पुजारी सिंहराज को मैदान में उतारा। सिंहराज को अपने भाई बुलडॉग की मौत का बदला भी लेना था। अंगारा ने सिंहराज को कैद कर लिया। इस बीच सिंहराज को एक बार तो चार्ली ने आज़ाद किया, परंतु अंगारा ने दोबारा सिंहराज को पकड़कर शीशे के जार में बंद कर दिया। तब ड्रैगन ने सिंहराज को आज़ाद करने के लिए हवा का बेटा बनाया। हवा के बेटे चिली ने सिंहराज को अंगारा द्वीप से आज़ाद करा दिया। अंगारा चिली का पीछा करता ड्रैगन आइलैंड की सीमाओं में आ पहुंचा, जहां बौनों के एक देश किम्बा पर Commando Dragon के पुजारियों का आतंक था। यहाँ चार्ली भी राजकुमारी जूनी की मदद कर रहा था। अंगारा ने भी किम्बा की मदद की और हवा के बेटे चिली को ज़मीन में गाड़ दिया। ये सब जानकारी लेने के लिए आप अंगारा की पिछली कॉमिक्सें पढ़ लें, जो कि आपको अंगारा की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। अब आगे पढ़ते हैं। अंगारा ने किम्बा द्वीप के सारे बौनों को और जानवरों को उस मैदान में बुला लिया जहां चिली की समाधि बना दी थी। चिली की तो हमने समाधि बना दी, परंतु सिंहराज ने मौत का नाटक रचकर हमें धोखा दिया। वह कभी भी किम्बा देश पर आक्रमण कर सकता है। हम सिंहराज का भी, हम सिंहराज की भी समाधि बना देंगे। यदि हम सुरक्षात्मक युद्ध लड़ते हैं तो ये युद्ध किम्बा की भूमि पर लड़ा जाएगा। यदि आक्रमण हमारी ओर से होता है तो युद्ध Commando Dragon के टापू पर लड़ा जाएगा। Commando Dragon एक ऐसा शैतान है जो पृथ्वी पर अपनी शैतानियत की पताका फहराना चाहता है और सबसे पहले छोटे समुद्री द्वीपों पर अपना कब्जा करना चाहता है। Commando Dragon इसलिए अंगारा द्वीप को गुलाम बनाना चाहता था ताकि वहाँ अपना अड्डा बना सके। उसने हमें ललकारा है। वह बदी का प्रतीक है। अब हमें उसका खात्मा करना है। हम आक्रमण की रणनीति अपनाएंगे, इसलिए तैयार रहो किम्बा वासियों। यह अटल सत्य है कि हर प्राणी की, मनुष्य की भी मृत्यु होती है, किंतु शहीद होने वाले कभी नहीं मरते। जो Commando Dragon के विरुद्ध युद्ध लड़ता मारा जाएगा वह अमर हो जाएगा। फिर अंगारा ने कुछ जाबाज बौनों को चुना और उनके साथ गुप्त मंत्रणा की। ये ना समझना कि ड्रैगन के जासूस इस किम्बा देश पर नहीं होंगे, इसलिए मैंने तुम्हें खास लोगों को ही यहाँ बुलाया है। मैं ये युद्ध आश्चर्यजनक ढंग से लड़ना चाहता हूँ। सबसे पहले हमारी नीति होगी दुश्मन को दुविधाजनक स्थिति में डाल देने की। यदि अंगारा का शरीर गोरिल्ले से बना है, यदि उसमें हाथी का बल, शेर का दिल और गैंडे की खाल गड़ी है, तो उसकी आंखें गिद्ध की हैं और दिमाग है लोमड़ी का। ड्रैगन को धराशायी करने के लिए लोमड़ी के दिमाग का प्रयोग करना होगा। यहाँ आसपास कोई निर्जन टापू है? निर्जन टापू तो है, किंतु उसमें एक तो खौफनाक किस्म के अजगर रहते हैं, दूसरे वहाँ बहुत अधिक दलदल हैं।
और जो थोड़ा सा तटीय क्षेत्र है, जहाँ सूखी ज़मीन है, वहाँ नरभक्षी जानवरों का राज है। वहाँ तो समुद्री लुटेरे भी शरण नहीं लेते। मैं चाहता हूँ कि किम्बा की सारी आबादी इस निर्जन द्वीप पर चली जाए। किंतु दलदल जानवर और अजगर, दलदलों की ओर कोई नहीं जाएगा। रहा जानवरों और अजगरों का प्रश्न, वे किम्बा वासियों पर आक्रमण नहीं करेंगे, बल्कि उनकी सुरक्षा करेंगे। अगले दिन किम्बा वासी बौने निर्जन टापू की ओर रवाना होने लगे। पता नहीं ईश्वर और ईश्वर का बाप क्या गुल खिला रहे हैं। बौने अंगारा को ईश्वर कहते थे और चार्ली को ईश्वर का बाप। चलो जटायु, हम भी ज़रा उस निर्जन टापू का निरीक्षण कराएँ। जटायु अंगारा को लेकर उस टापू पर मंडराने लगा। शायद इन्हीं दलदलों की वजह से मनुष्य यहाँ आबाद नहीं हुआ। पृथ्वी पर ऐसे सैकड़ों टापू हैं जो किसी न किसी कारण से निर्जन हैं। जटायु ने अंगारा को सूखी ज़मीन के तट पर उतारा। हे स्वामी, आप बौनों को यहाँ क्यों रखना चाहते हैं? दुश्मन को भ्रमित करने की एक चाल है। तभी ओ, ये महाशय आई गए। देखो अजगर महाशय, मेरी आँखों में देखो। ये आँखें हैं गिद्ध की, जो स्वभाव से ही अजगरों और सांपों का शत्रु होता है। और ये भीम का जटायु तो यहाँ के सारे अजगरों का सफाया कर देगा, इसलिए होश में आओ। बाकी अजगर और निर्जन टापू के अन्य जानवर भी वहाँ पहुँचे। कौन आया है? कौन है तू? इसे मारते क्यों नहीं? क्या आकाश के उड़ते पक्षियों ने तुम्हें कभी अंगारे के किस्से नहीं सुनाए? सुनाए हैं सुनाए हैं। अंगारा देवता है, दिखने में मानव लगता है, पर है जानवरों, मछलियों और पक्षियों का देवता। तो फिर सुनो, मैं ही अंगारा हूँ। अंगारा? अंगारा? देवता आया है, जय हो देवता की। अब मेरी बात सुनो, आज के बाद ना तो तुम एक दूसरे का मांस खाओगे और ना ही इंसानों का। तो हम खाएँगे क्या? ज़िंदा कैसे रहेंगे? मांस खाए बिना मेरी तो दाढ़ी नहीं खुलती। जिस तरह गाय भैंसे भेड़ बकरियाँ घास खाकर ज़िंदा रहती हैं, तुम्हें भी उसी तरह का जीवन व्यतीत करना होगा। तुम्हारी देखा देखी में इंसान भी मांस खाता है और वह जानवरों का ही मांस खाता है, इससे तुम्हारी संख्या घटती है। अगर तुम मांसाहार की आदत छोड़ दोगे तो इंसान भी छोड़ देगा। हम मांस खाना छोड़ देंगे? आदमी हमें नहीं मारेंगे तो हम भी उन्हें नहीं मारेंगे। आदमियों से दोस्ती बढ़ाएँगे। आज से इस द्वीप का नेता ही अजगर रहेगा। समझे तुम? हम नेता हो गए। चलो हमारे गले में फूल मालाएँ पहनाओ और उसके बाद मेरे नाम से जिंदाबाद के नारे लगाओ। लोकतंत्र नारों से ही तो चलता है। अजगर का फूल मालाओं से स्वागत हुआ और अजगर नेता जिंदाबाद जिंदाबाद। अब नारा लगाओ अंगारा देवता का। अंगारा देवता जिंदाबाद जिंदाबाद। चलो जटायु, अब हम चलते हैं। इधर सिंहराज समुद्र में तैरता ड्रैगन आइलैंड की तरफ़ जा रहा था। अब देखता हूँ चिली ने किम्बा में क्या गुल खिलाए हैं। वहाँ पहुँचने पर, ए Commando Dragon के भक्तों, तुम इस तरह उदास क्यों बैठे हो? ओह, सिंहराज आ गया, सिंहराज ज़िंदा है। याद रखो, पृथ्वी में ऐसी कोई शक्ति, ऐसा कोई शस्त्र नहीं है जो मुझे मार सके। इसलिए मेरी मौत का यकीन कभी मत करना, मैं अमर हूँ। लेकिन चिली की तो समाधि बना दी चार्ली और अंगारा ने। हाँ, जासूस यही खबर लाया है। ये भी ध्रुव सत्य है कि जिस तरह मैं नहीं मर सकता, चिली भी नहीं मर सकता। वह समाधि में कैद हो गया होगा।
तभी नई खबर आई है, नई खबर। क्या नई खबर है जासूस? किम्बा वासी द्वीप खाली कर रहे हैं। क्यों? क्या उनकी मदद करने वाले अंगारा और चार्ली भाग गए? हाँ, दोनों जा चुके, इसलिए बौने डर कर द्वीप छोड़ रहे हैं। देखा, अब हम किम्बा पर पूरी तरह अधिकार जमा लेंगे। किम्बा में अब एक भी बौने को नहीं घुसने दिया जाएगा। किम्बा में हम ड्रैगन के भक्तों के लिए स्वर्ग बनाएँगे। किंतु देवता को बलि चढ़ाने के लिए लड़कियाँ कहाँ से आएँगी? पहले तो हम बौनों की लड़कियाँ उठा लाते थे। जब देवता उनका खून पी लेता था तो हम उनका मांस खाते थे, अब कहाँ से लाएँगे? हम आसपास के द्वीपों पर हमला करके यह लक्ष्य भी पूरा करेंगे। हमारी आधी आबादी तुरंत किम्बा जाए और बौनों के घरों पर कब्जा कर ले। अंगारा दूर आकाश में यह सब देख रहा था। मेरी चाल सफल रही जटायु। ये लोग अपने साजो सामान और पूरी गृहस्थी के साथ भारी संख्या में किम्बा की ओर जा रहे हैं। अब हम ना तो इनमें से किसी को वापस ड्रैगन आइलैंड जाने देंगे, न ड्रैगन की तरफ़ से इनकी मदद के लिए किसी को आने देंगे। तब तक किम्बा के बौने किम्बा से पलायन करके निर्जन टापू में पहुँच गए थे। चार्ली भी जूनी के साथ उड़ता हुआ निर्जन टापू में आ गया। अंगारा भी आकाश से उतरकर नीचे आ गया। मित्रों, जब अब तुम लोग जब तक यहाँ रहोगे, यहाँ के जानवर तुम्हारी सिर्फ़ हिफाजत ही नहीं करेंगे, बल्कि तुम्हारे लिए भोजन सामग्री भी जुटाएँगे। अब आक्रमण की योजना। चार्ली, तुम नंबर एक कमान के सेना नायक रहोगे। ये कमान सीधे ड्रैगन आइलैंड पर हमला करेगी। तुम्हारे साथ सौ छापामार बौने सैनिक होंगे। तुम और मैं एक सप्ताह उन्हें ट्रेनिंग देंगे। किंतु इनके पास ड्रैगन की सेना से युद्ध लड़ने योग्य शस्त्र भी तो नहीं है। उसका इंतज़ाम मैंने कर रखा है। अंगारा और चार्ली बौनों को प्रशिक्षण प्रशिक्षण देने लगे। हाँ अब शुरू करो। रट इसे कहते हैं कराटे की साइड किक। अरे वाह, तुम तो फ्री स्टाइल में चैंपियन बन गए। अब इस बम को जितना हो सके दूर फेंको। निशाना साधो, गोली ठीक निशाने पर लगनी चाहिए। एक रात अंगारा जटायु की मदद से किम्बा की मोर्चाबंदी देखने के इरादे से किम्बा के एक जंगल में उतरा। अगले दिन उसने उसी जंगल में सभी जानवरों को एकत्रित बुलाया। मैंने तुम सबको यहाँ इसलिए बुलाया ताकि सब मेरी युद्ध नीति समझ लें। आज के बाद ये शेर तुम्हारा सेनापति होगा। कल तुम सबको किम्बा में आए ड्रैगन के सेवकों को घेरना है। तुम्हारा असली काम होगा धावा मारकर उनके शस्त्र छीन लेना। उन्हें शस्त्रहीन कर तुम समुद्र के पूर्वी तट पर पहुंचो। वहाँ वेल और भारी भरकम शार्क मछलियाँ तुम्हारा इंतज़ार करेंगी। वे शस्त्र तुम मछलियों के हवाले कर दोगे। उसके बाद तुम्हारा अगला काम ये होगा कि ना तो किम्बा में किसी अन्य सेवक को जाने दें, आने दें, ना उन्हें यहाँ से भागने दें। बस तुम किम्बा को चारों तरफ़ से घेर लोगे। तुम्हारी मदद मछलियाँ भी करेंगी जो वेल के नेतृत्व में समुद्र घेर लेंगी, अर्थात ड्रैगन सैनिक तुम्हारे युद्धबंदी होंगे। फिर जैसे ही रात हुई अंगारा वापस जाने निकला। रात के समय किम्बा में मौजूद कोई जासूस मुझे देख ना पा रहा हो, पा रहा होगा। ये विशेषता तो हमारी बिरादरी वालों के पास है, जो रात को भी वैसे ही देखते हैं जैसे दिन में। हमें उस द्वीप का नाम क्या रखना चाहिए जटायु? सबसे पहले आपने इस द्वीप को सभ्यता दी, इसलिए इसका नाम अंगद्वीप होना चाहिए।
नहीं जटायु, मैंने इसे सभ्यता दी किंतु तुमने मुझे यहाँ पहुँचाया, इसलिए इसका नाम जटायु द्वीप होगा। मैं तो आपका सेवक हूँ स्वामी। नहीं जटायु, मैं किसी जानवर या पक्षी या मछली को सेवक नहीं मानता, सब मेरे मित्र हैं। आपकी इस महानता की वजह से तो सब आपको ग्रेट सर कहते हैं। सुबह अंगारा प्रशिक्षण शिविर में पहुँचा। चार्ली, इनकी ट्रेनिंग कैसी चल रही है? जिन्हें हम तुम मिलकर ट्रेनिंग देंगे, उस सेना का मुकाबला कौन कर सकता है भला? <laughs> उधर किम्बा द्वीप पर जानवरों ने ठीक समय पर धावा बोल दिया। मारो, पकड़ो, हथियार छीन लो। हैं, चारों तरफ़ से जानवर? इन्हें क्या हो गया? जानवरों की मदद के लिए अंगारा भी ठीक समय पर पहुँच गया। ओह, आकाश से भयंकर हमला। आ, भागो, ये तो अंगारा है। जानवरों ने हथियार छीन लिए। मैं ज़रा इसे अंगारा की तरह चलाकर देखता हूँ। बंदर को राइफल के दस्ते का झटका लगा तो गिर पड़ा। बाप रे, इससे तो चलाने वाला भी उल्टा गिरता है और जिस पर इसकी नलकी की आग पड़ती है वह भी गिरता है। बाकी जानवर ड्रैगन सेवकों के शस्त्र लूट कर समुद्र तट पर पहुँचे। मछलियों, ये लो शस्त्र। वेल और शाक मछलियों ने निर्जन टापू में शस्त्र पहुँचाने का कार्य किया। वाह, शस्त्र आ गए। फिर अंगारा ने सबकी एक सभा बुलाई। देखो, अब तो हमें शस्त्र भी मिल गए हैं। ड्रैगन के सैनिकों से युद्ध करना अब हमें आसान सा लगेगा। इस खुशी के अवसर पर मैं घोषणा करता हूँ कि आज से इस द्वीप का नाम जटायु द्वीप होगा। लोगों, वन्य प्राणियों, पक्षियों और मछलियों, याद रहे, यह है जटायु द्वीप। उधर ड्रैगन आइलैंड में जासूस खबर लाया, बुरी खबर लाया। बोलो क्या खबर है? हे बड़े पुजारी सिंहराज, किम्बा पर जानवरों ने चारों तरफ़ से हमला किया और उनके सभी शस्त्र लूट कर ले गए। क्या? क्या अंगारा भी था? हाँ, अंगारा ने उनकी मदद की। जानवर शस्त्र लूट कर कहाँ ले गए? इस बात की कोई खबर नहीं। शायद अंगारा उन्हें निहत्था करने के बाद बंदी बनाना चाहता होगा। शस्त्रों की हमारे पास कोई कमी नहीं, किम्बा में शस्त्र पहुँचाए जाएँ। किम्बा के तटीय क्षेत्रों पर जानवरों ने नाकाबंदी कर रखी थी। ऊँचे वृक्षों पर बाज जासूसी कर रहा था। मुझे दूर समुद्र पर दृष्टि रखनी है। तभी, हैं, दो नौकाएँ इधर ही आ रही हैं। देख कर आता हूँ क्या माजरा है। बाप रे, ये नौकाएँ तो हथियार मेकर लेकर आ रही हैं। सेनापति शेर को खबर देनी होगी। बाज वापस जटायु द्वीप पर लौटा। हथियार आ रहे हैं सेनापति, नौकाएँ इसी तट की तरफ़ आ रही हैं। दोनों नौकाएँ तट की तरफ़ बढ़ रही थीं। देखो, वे बौने हमारे ही शस्त्र लेकर खड़े हैं वहाँ। उनकी तो ऐसी की तैसी, बस हमारी नौकाएँ थोड़ी और आगे बढ़ने दो। ठीक उसी समय वेल ने अपना कमाल दिखाया। दोनों नौकाएँ उन पर आ रहे सिंहराज के सैनिक उनके शस्त्र सब समुद्र में डूब गए। मछलियों, ये हथियार भी समेट लो। जासूस ने फिर ड्रैगन आइलैंड पर खबर पहुंचाई। बहुत गड़बड़ है, बड़े पुजारी सिंहराज, अब किम्बा में कदम रखना भी संभव नहीं रहा। ठीक है, अब मैं स्वयं वहाँ जाता हूँ और किम्बा से इन जानवरों का सफाया करता हूँ। उनका नेतृत्व एक शेर कर शेर कर रहा है। मुझे उसी शेर पर सवारी काटनी है।
सिंहराज तुरंत वहाँ से अदृश्य हो गया और किम्बा द्वीप पर प्रकट हुआ। इस बार मुझे सबसे पहले ये बात ध्यान में रखनी है कि अंगारा जटायु की मदद से ऊँचे आकाश में न उड़ने पाए और ये दुष्कर्म चार्ली भी ना करने पाए। कुछ करने से पहले मुझे चिली को भी बाहर निकालना होगा। अपने छिपे हुए आदमियों को ढूंढकर उनके साथ सिंहराज चिली की समाधि पर पहुँचा। अपने छिपे हुए आदमियों को ढूंढकर उनके साथ सिंहराज चिली की समाधि पर पहुँचे, पहुँचा। चलो, खोदो इसकी समाधि। चिली की समाधि टूटने लगी। हवा का बेटा चिली आकाश में चार्ली और जटायु दोनों से लड़ सकता है। जब हम दोनों अंगारा और चार्ली के विरुद्ध लड़ेंगे तो यहाँ समर होगा। बाज दूर से ये सारा दृश्य देख रहा था। बड़ा पुजारी सिंहराज और ये लोग क्या कर रहे हैं? हवा का बेटा चिली जब बाहर आएगा तो हम सब जानवरों का सफाया कर दिया जाएगा। फिर मैं समुद्र की तो इन सब जानवरों का सफाया कर दिया जाएगा। फिर मैं समुद्र की वेल को भी मार डालूँगा। हैं? ये तो चिली की कब्र खोदकर उसे ज़िंदा करना चाहता है। बाज ने खबर शेर तक पहुंचाई। खबर बुरी है, तुरंत अंगारा देवता तक ये खबर पहुँचा कर आओ, वह जटायु द्वीप पर होंगे। किसी दिन ऐसे ही किसी टापू का नाम बाज टापू भी रखा जाएगा। बाज जटायु द्वीप पर पहुँच गया। खबर है, बुरी खबर है स्वामी, बताओ। उसने सारी खबर सुना दी। इसका मतलब मुझे तुरंत युद्ध शुरू करना होगा। चार्ली, अपने छापामार दस्ते को तैयार करो और ड्रैगन आइलैंड के लिए कूच कर जाओ। मैं सिंहराज को घेरने किम्बा द्वीप जा रहा हूँ। इस बीच तुम्हें ड्रैगन के समस्त भक्तों को या तो मार डालना है या बंदी बनाना है। मैं चाहता हूँ ड्रैगन आइलैंड पर तुम्हारा कब्जा शीघ्र हो जाए। कोई भी शैतानी ताकत तो ना तो तुम्हारा खून पी सकता है, ना तुम पर जादू चला सकती है, ना तुम्हें ख़त्म कर सकती है। इसलिए तुम आसानी से ड्रैगन आइलैंड पर अपना झंडा फहरा सकते हो। ये फतेह होने पर ड्रैगन आइलैंड का नाम हम सब मिलकर चार्ली लैंड रख देंगे। प्रिंस टुम्बा की खोपड़ी की कसम, मैं ईंट से ईंट बजा दूँगा। चार्ली अपने छापामार दस्ते के साथ ड्रैगन आइलैंड की तरफ़ बढ़ा। चलो मेरे छापामार दोस्तों, संग्राम के लिए चले, बड़े चलो, ड्रैगन आइलैंड की ईंट से ईंट बजा डालेंगे। तो अंगारा किम्बा द्वीप की तरफ़। चलो जटायु, इस बार हम सिंहराज से निर्णायक युद्ध लड़ेंगे। किम्बा द्वीप पर। वो देखो, चिली पानी में खड़ा है। रस्से का फंदा डालकर उसे बाहर निकालो। रस्से का फंदा डाला गया। चिली रस्से का फंदा अपने बदन पर फंसा दे। उसी समय अंगारा किम्बा पहुँच गया। देवता आ गए। अब हमें क्या करना है देवता? तुम केवल चारों तरफ़ घेरा डाले रहो, ना तो कोई भागने पाए, ना ही बाहर से कोई आने पाए। बाकी सब मैं देखता हूँ। अंगारा चिली की समाधि की ओर बढ़ चला। उन्हें वहाँ से तितर बितर करना होगा। अंगारा आ गया, अंगारा का हमला, आ! अंगारा, अब ये लड़ाई आर पार की है। तू अब मुझे हवा में नहीं उड़ा पाएगा।
अब देख मेरी ताकत। जटायु, उसे हवा में उठा लो। जटायु सिंहराज पर झपटा, लेकिन ओह, गायब हो गया। मैं यहाँ हूँ जटायु। वहाँ से भी गायब हो गया। हा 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 मैं इधर हूँ। अब मैं अपने फरसे से इसके पर ही काट डालूँगा। ये जटायु कभी ना उड़ सकेगा। जटायु, तुम मुझे यहाँ से उड़ा कर ले चलो। भाग गया कायर। थोड़ी दूरी पर। अब मुझे यहाँ उतार दो और तुम दूर आकाश से निगाह रखो। आ जा चिली बाहर। चिली बाहर आ गया। कहाँ है चार्ली? कहाँ है अंगारा? अब मैं उन दोनों की समाधि बनाऊँगा। वह कायर भाग गया। अंगारा छिपकर ये सब देख रहा था। अब तो चिली भी बाहर आ गया। तरकीब से काम लेना होगा। इनसे लड़ाई के लिए ये स्थान ठीक रहेगा। यहाँ एक बड़ा गड्ढा है और समुद्र भी पास ही है। चलो हाथियों, अपनी सूंडों में पानी भर भर कर इस गड्ढे को पाट दो। अब इस छोटी सी झील को घास फूस से इस तरह ढक दो कि पानी नज़र ना आए। हाथियों ने वैसे ही किया। हाँ, झील अब दिखाई नहीं देती। अब मुझे ताकतवर वानरों की मदद चाहिए। हम हाजिर हैं। तुम लोग रस्सियों के फेरे बनाकर जंगल के पेड़ों की ऊँची शाखाओं पर बैठ जाओ। जब मैं सिंहराज से लड़ता इस जंगल में आऊँगा, तुम उसे फंदा डालकर हवा में उठा लेना। अगर चिली कोई फंदा काटता है तो दूसरा फंदा वाला तैयार रहे। सिंहराज जिधर से भी आए, फंदा तैयार रहे। फिर मैं अपनी दिमागी कसरत से इस झील तक चिली को लेकर आऊँगा और जैसे ही वह पानी में गिर कर गिरे कुछ जानवर तुरंत घास हटाएँगे। फिर हाथी और पानी डालकर इसे पूरा भर देंगे। उधर एक बात ध्यान रखना, तुम मेरी उस वक्त मदद करोगे जब अंगारा किसी चाल से मुझे हवा में उड़ाने या लटकाने की कोशिश करे, और तुम मेरी उस वक्त मदद करोगे जब वो मुझे कहीं पानी में डुबाने की चाल चले। तुम बस समुद्र, झील या नदी कुएँ की तरफ़ मत जाना, ताकि वह तुम्हें कोई धोखा न दे सके। सारी तैयारियाँ करने के बाद अंगारा दोबारा वहाँ आया। ये चट्टान ठीक रहेगी, यहाँ से मैं इनकी पूरी बस्ती तक देख सकता हूँ। वो रहा सिंहराज और चिली भी है। हमला! आ, वो रहा अंगारा। चिली, तुम उसे हवा मार्ग से पकड़ो और मैं ज़मीनी मार्ग से। अंगारा तुरंत वने घने जंगल की तरफ़ भागा। है, ये तो जंगल की तरफ़ बढ़ रहा है, इसका जटायु कहाँ है? आकाश से इस घने जंगल में कुछ दिखाई नहीं पड़ता। मुझे भी ज़मीन पर चलकर उसे पकड़ना होगा। चिली ज़मीन पर उतर आया। इसी रास्ते से भागा है। सिंहराज भी वहाँ पहुँचा। मिला? नहीं, कहीं दिखाई नहीं देता। लगता है जंगल में छिप गया। तभी वो रहा, मैं ही निपटता हूँ उससे। जैसे ही सिंहराज अंगारा की योजनाबद्ध सीमा में पहुँचा, ए, ये क्या? सिंहराज, मैं अहिंसावादी कमांडो हूँ। सबसे पहले मेरी कोशिश यही होती है कि अपराधी या शत्रु को जीवित गिरफ्तार करूँ, किंतु तू फांसी का मुजरिम है और मर कर जिंदा हुआ है।
इसलिए अब तुम्हें मरना ही पड़ेगा। तुम्हें मारे बिना Commando Dragon का खात्मा नहीं हो सकता। मैं ये भी जानता हूँ कि तू अपनी धड़कनें भी रोकना जानता है और शरीर का रक्त प्रवाह भी। तुझे गोली मारूँगा तो तू गोली को ऐसे ही हजम कर जाएगा जैसे लोग अंगूर हजम कर जाते हैं। किंतु अगर मैं तेरा सिर ही काट डालूँगा तो तू जीवित नहीं रहेगा। काट दो स्वामी, काट दो। लेकिन तभी टिशुम ठाक। हे हे हे, अब मैं यहाँ बैठकर यह कुश्ती देखूँगा। इस चिली के बच्चे ने हमारी मेहनत पर पानी फेर दिया। निपट लो इससे आज। अब देख मेरा फरसा किस तरह तेरी गर्दन काटता है। लेकिन उसी वक्त एक होशियार वानर ने रस्सी का फंदा डालकर सिंहराज को हवा में उठा लिया। हवा में लटकने से सिंहराज का फरसा भी गायब हुआ। अब मैं इस खंजर से तेरी गर्दन काट ही देता हूँ। चले बचाओ! उल्लू के पट्टों, अभी मुझे सिंहराज बुला रहा है, तुमसे बाद में निपटूँगा। बार बार तू सिंहराज को बचाने आ जाता है, पहले मैं तेरी ही गर्दन काटता हूँ। तूने मेरी समाधि बना दी थी अंगारा, मैंने कसम खाई है कि मैं तेरी समाधि बनाऊंगा। अबे एक, एक फुट के बौने के बौने, तू क्या मेरी समाधि बनाएगा? मुझसे दो दो हाथ तो कर नहीं सकता। ये बात है तो देख। लड़ते लड़ते अंगारा चिली को गुप्त झील के तट पर ले आया। बड़ा पहलवान बंदा था तू, अब क्यों भागता है? कुश्ती का इतना ही शौक है तो यहाँ आ जा। चिली गुस्से में अंगारा की तरफ भागा और थूका पानी। चिली सिंहराज का सिर काटने के बाद तेरी खबर लूंगा, तब तक पानी में गोते लगाता रहे। अंगारा सिंहराज के पास पहुंचा। अब चिली तुझे हवा से मुक्त करने नहीं आ सकता। सिंहराज, अब मैं तेरा सिर काटने जा रहा हूँ। नहीं! तो मुझे एक प्रश्न का उत्तर दे, Commando Dragon की मृत्यु कैसे संभव है? हे अंगारा, मैं तुझे Commando Dragon की मौत का मार्ग बता सकता हूँ, परंतु तुझे वचन देना होगा कि तू मेरा सिर नहीं काटेगा। ठीक है, मैं वचन देता हूँ। तो सुन, ड्रैगन के पेट में एक शैतानी आंत है जो उसके पेट में अलग ही चमकती है। इसी से वह शक्ति प्राप्त करता है और अपने शरीर का आकार कई गुना बढ़ा सकता है। वह एक वैज्ञानिक भी है। पूरे विश्व में उसके मुकाबले का वैज्ञानिक अभी तक पैदा नहीं हुआ। किंतु उसके पेट की याद काट डालना संभव नहीं, क्योंकि ड्रैगन के शरीर पर बम गोलियों का कोई असर नहीं होता। ना उसे आग से जलाया जा सकता है, ना पानी में डुबोया जा सकता है। वह अपने द्वीप में सैकड़ों फीट नीचे भी जाकर धरती के केंद्र में पहुंच जाता है। जल्दी ही तुम्हें उसकी मृत्यु का समाचार मिल जाएगा सिंहराज। अभी मैं वचन के अनुसार तेरा सिर अभी नहीं काटूंगा, किंतु तू कभी भी इस हवाई घेरे से मुक्त नहीं हो पाएगा। तेरा शरीर इसी तरह लटका रहेगा और तू सूख कर कंकाल बन जाएगा। सुनो मित्रों, मैं जा रहा हूँ। तुम मेरे लौटने तक इस स्थान की रक्षा करना, कोई इसे रस्से से आज़ाद ना कर सके, और उस झील को इस तरह ढक दो कि फिर उसमें कोई ना उतर सके। जो आज्ञा स्वामी, जो आज्ञा स्वामी, जो आज्ञा स्वामी। जटायु, कम ऑन, मुझे ड्रैगन आइलैंड ले चलो। जो आज्ञा। मैं आकाश से देखना चाहता हूँ कि चार्ली क्या कर रहा है। जल्दी ड्रैगन आइलैंड पर। ओह, चार्ली तो बड़े जोशो खरोश के साथ लड़ रहा है। किम्बा द्वीप के बौने भी कमाल दिखा रहे हैं।
Commando Dragon के पुजारियों में हाहाकार मच गया। अब देवता Commando Dragon को प्रकट करना ही होगा। हाँ चलो, भागो। जल्द ही Commando Dragon की आराधना शुरू हो गई। हे Commando Dragon, आज तुझे बलि देने के लिए हमारे पास कोई नारी बाहर से नहीं लाई जा सकती, क्योंकि हमारे सारे मार्ग रुक गए हैं, इसलिए हम अपनी ही बिरादरी की कन्या को बलि चढ़ा रहे हैं। वे सब उस मैदान की तरफ़ क्यों भाग गए? चलो मेरे बहादुरों, उसी तरफ़ बढ़ चलो। बड़ी चलाने, बलि चढ़ाने के बाद प्रकट हो जा देवता, प्रकट हो जा। तेरी जनता त्राई त्राई कर रही है। सिंहराज मारा गया, चिली भी नहीं रहा। तो ये है Commando Dragon. इसका आकार बढ़ता ही जा रहा है। ड्रैगन की आँखों से निकलती तेज किरणें बौनों पर बिजली जैसी गिरने लगी। वे जलकर भस्म होने लगे। ये तो मेरे छापा मारों को ज़िंदा ही जला रहा है। इस पर तो गोलियाँ असर ही नहीं करती। अपनी सुपर एनर्जी से इसके पाँव उखाड़ता हूँ। जूम। ओ, इसने तो मुझे ही तो पूछ लिया, और ये तो पहाड़ की तरह ज़मीन से चिपका है। Commando Dragon ने चार्ली को निगल डाला। हा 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 हा। आकाश से अंगारा ये सब देख रहा था। जटायु, फ़ौरन नीचे चलो। Commando Dragon ने तबाही मचा दी है। इस भीम काय ड्रैगन से शस्त्रों या ताकत से मुकाबला नहीं किया जा सकता। दिमागी कसरत करनी होगी। हे Commando Dragon, इन निरी बौनों पर क्या आक्रमण करता है? युद्ध लड़ना है तो अपने बराबर वालों से लड़ो। कौन है इस पूरे ब्रह्मांड में मेरे बराबर शक्ति वाला? मैं हूँ अंगारा। ए महामूर्ख अंगारा, अब भी समय है, तू मेरी गुलामी स्वीकार कर ले, अन्यथा मैं तेरे सारे गुण, सारी ताकत, सारी बुद्धिमानी अपने अंदर समा लूँगा। अंगारा ने फुसफुसाते जटायु को सूचना दी। मैं इसका ध्यान बटा रहा हूँ, तुम तुरंत वेल को खबर कर दो कि जैसे ही पहला धमाका हो इस द्वीप पर टक्करें मारना शुरू कर दे, और जैसे ही दूसरा धमाका हो टक्करें रोक दे। और जटायु चुपके से वहाँ से खिसक गया। तू क्या समझता है, मेरी शक्ति केवल मेरे शरीर में है? अरे घमंडी ड्रैगन, तू बहुत अंधकार में है। मैं ब्रह्मांड की दिग्विजयी हस्ती हूँ, जिसके पास दिव्यास्त्र हैं। दिव्यास्त्र? हाँ, ऐसे शस्त्र जो मेरे शब्दों और मस्तिष्क की तरंगों से सक्रिय हो जाते हैं और हज़ारों मील तक वार करते हैं। मूर्ख बनाता है मुझे, पृथ्वी पर ऐसा शस्त्र किसी के पास नहीं। तेरे पास तो केवल आंखों की अग्निवर्षा शक्ति है। या तू आंधी तूफान चला सकता है, या तू अपना विकराल रूप धारण कर सकता है। ये सब मायावी शक्तियाँ हैं ड्रैगन, जो दैवी शक्ति के सामने हमेशा पराजित होती रही हैं। बना, क्या इसके अतिरिक्त बता, क्या इसके अतिरिक्त भी तेरे पास कोई शक्ति है? अरे मूर्ख, मैं मायावी नहीं विद्वान भी हूँ। मेरी प्रेरणा से ऐसे ऐसे शस्त्रों का निर्माण हो चुका है कि पृथ्वी में अभी तक किसी ने ऐसे शस्त्र नहीं बनाए। कहाँ है वे शस्त्र? मैं उनसे बड़े शस्त्र का प्रदर्शन कर सकता हूँ। अंगारा, तू विश्व का एक अद्भुत प्राणी और जाबाज योद्धा है। मुझे तुझ जैसे योद्धाओं की आवश्यकता है, इसलिए मैंने सिंहराज को निर्देश दिया था कि वह तुम्हें खत्म करने की कोशिश ना करे। और आज तू मेरी दृष्टि के सामने है। अब मेरी इच्छा के बिना तू मेरी दृष्टि से भी ओझल नहीं हो सकता। तुझे अब मेरी सत्ता स्वीकारनी ही पड़ेगी, इसलिए मैं तुझे उन शस्त्रों का नमूना दिखाता हूँ। उधर देख, वह रॉकेट देख रहा है? इस द्वीप के हर पहाड़ में ऐसे अनगिनत रॉकेट हैं। ये सब हवा से ईंधन प्राप्त करके प्रकाश वेग से उड़ने की क्षमता रखते हैं, और इनमें ऐसी गैसें भरी होंगी जो वायुमंडल में फैल गईं तो उस क्षेत्र में रहने वाले सभी प्राणी अपने मस्तिष्क पर नियंत्रण नहीं रख पाएंगे और सुन्न हो जाएंगे।
जिस तरह बच्चा उत्पन्न होते समय कुछ नहीं समझ बोल पाता, वही हाल हो जाएगा। तब हम इन प्राणियों को जो भी बताएँगे वे हमारी शिक्षा के अनुरूप चलेंगे। एक रॉकेट की सीमा एक हज़ार किलोमीटर तक होगी। पूरी पृथ्वी पर नियंत्रण करने के लिए विभिन्न द्वीपों पर ऐसे ही शस्त्र लगाए जाएँगे। उसके बाद एक साथ पूरी पृथ्वी पर इन्हें दागा जाएगा और पृथ्वी यूँ मेरी गुलाम हो जाएगी। है किसी के पास इस शस्त्र का उत्तर? हाँ, मेरे पास है। मैं ऐसे हर द्वीप को खड़े खड़े उखाड़ सकता हूँ जिसमें शस्त्र के शस्त्र छिपे होंगे। तो फिर दिखाओ अपना नमूना। हा हा हा, धड़ाम! इस बम से भला क्या होगा अंगारा? बम की आवाज़ सुनते ही वेल ने ड्रैगन आइलैंड कर पर टक्कर मारना शुरू कर दिया। ठाक ठाक! हैं, ये तो सचमुच धरती हिल रही है। अब ये द्वीप टुकड़े टुकड़े भी हो सकता है। अब बोल, तू शक्तिशाली हुआ या मैं? है तेरे पास इसका जवाब? रोक सकता है ये भूकंप? अब तुझे ज़िंदा रखना खतरे से खाली नहीं, मैं तुझे हजम करके पचा लूँगा। ओह, ये तो अपनी ज़बरदस्त सांसों से मुझे खींच रहा है। ड्रैगन अंगारा को निकल गया। जैसे ही मैं आकार घटाऊँगा तू भी घटता जाएगा अंगारा, फिर तू मेरे पेट में अंडे जितना रह जाएगा। आकाश से जटायु देख रहा था। हैं, वह अंगारा देवता को खा गया? वेल रानी, तोड़ दे सारा दीप। ड्रैगन ने देवता अंगारा को खा लिया। उधर ड्रैगन के पेट में, चार्ली मैं आ गया। हैं अंगारा, इसने तुम्हें भी खा लिया? यहाँ सूरज की रोशनी नहीं पहुँच रही है, वरना मैं इसका पेट फाड़ डालता। इसका पेट इस तरह नहीं फट सकता चार्ली। तो कैसे फटेगा? ये रही इसके पेट में शैतान की आंत जो चमक रही है। अगर इसने अपना रूप छोटा कर दिया तो हम पिस जाएँगे। इससे पहले कि इसका खात्मा करके बाहर निकलना होगा। अंगारा ने शैतान की आंत काट दी, खचाक, और फिर ड्रैगन का पेट फाड़ डाला। वाह अंगारा, बाहर निकलने का रास्ता तो बन ही गया। जैसे ही अंगारा और चार्ली बहादुर निकले बाहर निकले, ड्रैगन का आकार घटने लगा। आ, दोनों ने मेरा एक जीवन समाप्त कर डाला। अब तुम भी नहीं बचोगे, कोई नहीं बचेगा। और अगर बच भी गया तो हवा का बेटा मेरी मौत का तुम दोनों से बदला लेगा। तुम सब समुद्र की तरफ भागो, शीघ्र सागर में कूद जाओ, द्वीप पर प्रलय होने वाला है। चलो जटायु। ओह, द्वीप में भयंकर तबाही हो रही है। अब सब कुछ न, अब कुछ नज़र नहीं आता। जटायु और ऊँची उड़ान भरो, ये गैस हम तक नहीं पहुंचनी चाहिए। एक रॉकेट किम्बा द्वीप पर भी गिरा। अब हम किम्बा में भी नहीं उतर सकते क्योंकि वहाँ रॉकेट फट गया है और उस द्वीप पर गैस फैल चुकी होगी, जिसके कारण वहाँ प्रत्येक प्राणी का मस्तिष्क शून्य हो गया होगा। चार्ली का क्या होगा स्वामी? किम्बा तो जूनी का देश है। चार्ली सीधा जूनी के बाद जटायु द्वीप में पहुंचेगा। चलो वहीं चलते हैं।
चार्ली वहाँ पहले ही पहुँच चुका था। युद्ध खत्म हो गया अंगारा। मेरे सारे छापामार शहीद हो गए। किम्बा में भी रॉकेट गिर चुका है। अब मैं जूनी को लेकर जा रहा हूँ। नहीं, तुम जूनी को लेकर नहीं जाओगे। जूनी इनकी राजकुमारी है और अब ये बौने जटायु द्वीप के नागरिक हैं। इनकी रक्षा करना मेरा कर्तव्य है। जूनी, चली आओ, मैं चार्ली बुला रहा हूँ ईश्वर का बाप। वह नहीं आएगी क्योंकि उसे मैंने तेरी असलियत बता दी है और अब वह जटायु द्वीप की राजकुमारी है। प्रिंस टुम्बा के हत्यारे, तूने मुझसे जूनी भी छीन ली। मैं तुझे किसी कीमत पर नहीं छोड़ूँगा। सूरज छिपने वाला है चार्ली, मैं तुझे जटायु द्वीप से भागने का अंतिम मौका देता हूँ। यहाँ दोबारा मत आना, क्योंकि यह द्वीप भी अंगारा द्वीप का एक अंग बन गया है और शीघ्र ही जूनी का एक बौने सरदार से विवाह हो जाएगा, फिर वह रानी बन जाएगी। यह मेरे जीते जी नहीं हो सकता अंगारा, मैं जटायु द्वीप को तबाह कर दूँगा। सूरज छिप रहा है, बौनो पकड़ लो चार्ली को। यह ईश्वर का बाप नहीं, लोहे का पुतला है जो सूरज की किरणों से शक्ति प्राप्त करता है। है कोई माई का लाल जो मुझे पकड़ सके? अभी सूरज डूबा तो नहीं है। हा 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 हा। दूसरे दिन बड़े सम्मान पूर्वक राजकुमारी जूनी को लाया गया। अब शीघ्र जूनी के विवाह का प्रबंध किया जाए। राजकुमारी जूनी जिंदाबाद, अंगारा जिंदाबाद। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं अंगारा की अगली कॉमिक्स अंगारा और भूतों का राजा में। तब तक के लिए धन्यवाद।